वारपन अवाज अहमद और यूट्यूब चैनल मैं आई हुई हुँ दिली और इसमा खड़ी हुँ चानी चॉक मार्केट में और मैं आप लोगों को एक्ष्टोर करके दिखाऊंगी जहां तक उससे बन पड़ेगा देली का चानी चॉक मार्केट तो मेरे सब विडियो के इंट तक बड़े रिखिएगा अच्छा लग रहा है देखो यह वाला जो पॉंचिव आप लोग देख रहे हो ना यह 500 रुटीस का है चोटा बच्चा का दुकान ने तुमकों बड़ा तुमसे मिल जायागा भई डेली का चानी चॉक मार्केट जो है ना मैं एक्स्प्लोर कर रही हूँ और मुझे इस बात का अंदाजा लग रहा है कि यह जो मार्केट है ना चानी चॉक डेली वाला यहाँ पे शादियों के लिए काफी ज्यादा अच्छे अच्छे ड्रिसस अवेलेबल है चाहे वो जेंट्स के हो या लेडीज के हो आप लोग देख ले यहाँ पे शेरवानी भी एक से एक है यहाँ पर पंजाबी सूड भी एक से एक है और आप लहगा बगएर अगर लेना चाहते हो तो यह देखे लहगा का कलेक्शन क्या जबरदस्त लहंगा का कलेक्शन है यहाँ पर जब वहाँ जब आटे ले लें कर दो अरू है क्या जाता है तब आटे रूपीश प्याटी रूपीश का है तारा क्या आटे आटे प्रेश आटे जाटे लें है फिंगर रिंग कितने करके है दो लेना है दो कॉप्शन ले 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 भी थोड़ा खुमागों के दिखा दीजिए यूर्ड़ है यूर्ड़ाइबो यूर्ड़ यूर्ड़ भाई फ्रेंड्स वाइल एक्स्प्लोरिंग चाननी चॉक मार्केट आफ डेली मेरी निजर पड़ी है इस वाले शॉप में जिसका नाम है जलेवी वाला और भाई ये काफी ज्यादा पुराना शॉप है यहां का और जितने भी लोग आते ना यहां मार्केटिंग करने के लिए मीठा खाने का दिल होता तो यहीं सिखाते हैं कलेक्शन मुझे यहां पर चाननी चौक में अच्छा अच्छा लगा है इस पेशली अगर आपके घर में कोई शादियों वाला ऑकेशन है पार्टी है तो फिर आप यहां पर आकर खाईदारी कर सकते हो अगर आप डिली इस पेशली जाते हो शादि के मार्केटिंग करने के लिना तो मैं आप लोगों को दो मार्केट को उप्शन दूँगी एक है लाशपतनगर मार्केट दूसरा है चान्नी चौक मार्केट इन्शालला बहुत जल्द मेरे चैनल पर ना लाशपतनगर मार्केट वाला भी वीडियो अपलोड होने वाला है तो इसलिए अगर आप व्लॉग बोलकर पूरा सिरीज जो है ना मेरे चैनल पर ओन है यह लटकन जटकन गोटे वगएरा की दुकान है अमेस्स नहीं है भाई फ्रेंट्स जैसे के मैंने आप लोगों को बताया कि यह एक ऐसा मार्केट जहां पर आप शादियों के लिए मार्केटिंग कर सकते हो त बहतरीन आगे बढ़ने पर ना फ्रेंड्स यहां पर मुझे एक बैग का शॉप नजर आया है तो आप लोग देख ले यहां पर ब्राइट्स के लिए काफी अच्छे अच्छे बैग्स और मेकप बॉक्स होते है ना वो भी है यहां पर मैं भी आप लोगों को कैमरा नीचे करके दिखा दूए देखें ब्यूटिफल यह सामने जो रेस्टरांट देख रहे हो ना यह कैफे में कनवर्ट हो गया इसमें पहले अहमद आया करते थे इसलिए मैंने आप लगों को दिखा दिया बच्चों के लिए यहां पर काफी ज्यादा अच्छे अच्छे कलेक्शन यहां पर आगे बढ़ने पर ना फ्रेंड्स मेरी निजर पड़ी थी यह वाले जगा पर जो एक गुरू दुआ रहा है और जो काफी ज्यादा खुप्सूरत और यहां पर ना लंगर चल रहा था आप लोग देख ले यहां पर पुरा जुक्राओबा मध्रादा का निजर सुब्स यहां यहां ज़िए जिए अच्छले गुरू जो भी जरी आख लेकर राएक ही जुक्रादा पशल्य है है ग्यादा इसकी ना यहां चले जहां रहारा है एक तरफ गुरुद्वारा और दूसरी तरफ मस्जिद से अजान की आवाज यह है दिल्ली माशा अलाह जेके यह देखेंगे यह गुरुद्वारा और यह देखेंगे यह मस्जिद तो भई चाननी चौक मार्गेट अगर आप चलते चलते ठक गए हो तो यहां पे बैटने का इंतिजा में यह देखें रेड रेड सा बनाया हुए यह बैटने के लिए इस्पेशली पब्लिक के लिए तो भई कहना बनता है कि सीम केजरिवाल जो है ना डिली के पब्लिक का काफी ज़्याल भी रखते हैं वेल फ्रेंट्स शादियों के बात हो रही है तो यह देखें हल्दी सर्मेनी कैसे पीछे रहा है तो इसलिए हल्दी से रिलेटेड सारे जोल्री भी है यहां पे फ्लावर बगएरा के मैं आप लोगों कैमरा घुमाकर एक बार दिखा रही है ना जारा चानी चॉक मार्किट का पूरा आप लुग देख रहे हैं कितना ज्यादा भीड यहां से जो आप लोग देख रहे हो ना यह पूरा चपल बजार है देने के अगला में तुब से और कि द intrside or के का भुए है कि थी आप सिंह यहां गें इन बीजायब को यहां झाये के हैं कि सब्चाभास यहां कि को बदाइन ने ए kasih आए बलुए हम उन्हें कि आत्स यूसे पन्तो ने बाइड और पीछ किलर ने बाइड बाइड प्रेंड आज के दिन ना हम लोग निकले थे जामा मस्जिद एरिया गुमने के लिए और जामा मस्जिद के एकदम पास में ये चानी चौक वाला मार्केट था तो इसलिए मैंने यहां भी एक्स्प्लोर कर ली और साथ में आप और पोर दिखा दूं कि दिल्ली में यह वाला रिक्षा काफी ज्यादा चलता है जिसके फीछे भी आप उर्ट सकते ओड़ा दे कि मेरा भी मन हो रहा है इस वाले रक्षे में बैटने का चान्ली चौक मार्ट जो हैं आप लोगों को एक्स्प्लोर कर लिजेगा पर आज को बेल आइकन होता है कोने में उसको भी हिट कर लीजेगा मिलती हो अब आप लोगों से दूसरे वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखें बाई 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 चेके रिल्ला हाफिस और भाई फ्रेंड्स अगर हमारे कोलकता का ट्राम फेमस है तो देली का रिक्षा भी फेमस है इसलिए मैं देली के रिक्षा में बैट गई योवजारी होटिल के तरफ बाई बाई